नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manoj comics की एक और मज़ेदार comics, KHOONI SHADYANTRA। KHOONI SHADYANTRA, लेखक डॉक्टर महेंद्र मित्तल, चित्रांकन भालचंद्र मांडके। प्रातः होते ही गंगाराम पटेल और बुलाखी नाई आगरा से चल दिए। बुलाखी, बैलों को जल्दी हाँको, शाम होने तक हमें फिरोजाबाद पहुंचना है। चिंता मत करो मालिक, हम पहुंच जाएंगे। शाम होते ही, देखा मालिक, सांझ होने में अभी देर है और हम फिरोजाबाद के नज़दीक पहुंच रहे हैं। इस जंगल के बाद फिरोजाबाद की सरहद शुरू हो जाएगी। हम्म, बुलाखी की बात सच निकली। जंगल पार करने के बाद वे फिरोजाबाद के बाहर पहुंच गए। बस बुलाखी, आज की रात हम इसी बगीचे में पड़ाव डालेंगे, गाड़ी यहीं रोक लो। जो हुक्म मालिक। पड़ाव डालकर बुलाखी खाने पीने का सामान खरीदने नगर में पहुंचा तो वहां एक अजीब दृश्य देखकर हैरान रह गया। जीवन, मुझ पर दया करो बेटा, घर चलो और मुझे क्षमा कर दो। मैं तुम्हारे पांव पड़ती हूँ बेटा, मुझ पर इतना अत्याचार मत करो। विचित्र दृश्य है, महारानी के समान दिखने वाली यह स्त्री इन फटीचरों के पैरों में गिरकर क्यों गिड़गिड़ा रही है? बड़ी उतावली में बुलाखी गंगाराम पटेल के पास पहुंचा। मालिक, एक अजूबा देखकर आ रहा हूँ, एक रानी। अरे पहले इस बोझ से तो मुक्ति पाले, खा पीकर आराम करेंगे, तब तेरी बात सुनूंगा। मालिक, वह फटेहाल जीवन नाम का युवक और वह स्त्री जो उस बालक का हाथ पकड़े खड़ी थी, उस रानी की क्या लगती है? आखिर वह इतनी उतावली अच्छी नहीं होती बुलाखी, तो काम धाम से निपट ले, तब तुम्हें सारी बात बताऊंगा। रात में खा पीकर आराम करने लगे तो उनके पैर दबाते हुए बुलाखी ने फिर अपना सवाल दोहराया। गंगाराम ने हुक्के का एक गहरा कश लेकर कहा, बुलाखी, यहाँ का राजा बड़ा नेक और ईमानदार था। उसकी रानी एक पुत्री को छोड़कर अकाल मृत्यु को प्राप्त हो गई थी। राजा अपनी बेटी माला को बहुत प्यार करता था। उसकी परवरिश के लिए उसने दूसरी शादी कर ली, लेकिन सौतेली माँ ने उसे कभी प्यार नहीं किया। हम्म, बात बेबात वह उसे पीटती रहती। आज तो फिर बाग में खेलने गई, मैं तेरे कान उखाड़ दूंगी। फिर मैं कहाँ खेलने जाऊं, मुझे तुम कहीं भी नहीं जाने देती। जुबान चलाती है बदजुबान, मैं तेरी जीभ खींच लूंगी। आह मैयारी। जिस दिन माला पर मार पड़ती उस दिन उसे खाना भी नहीं मिलता। वह अपने कमरे में चुपचाप अपनी माँ के चित्र के सामने आंसू बहाती रहती। माँ, तू मुझे छोड़कर कहाँ चली गई? इससे अच्छा तो ये था मैं जन्म लेते ही मर जाती। मुझे ये गालियाँ और मार तो न सहनी पड़ती। पिताजी को भी मेरी चिंता नहीं है, तो मुझे भी अपने पास क्यों नहीं बुला लेती माँ? उधर राजा अपनी नई रानी की चिकनी चुपड़ी बातों में आ जाता। प्रिय, माला दिखाई नहीं दे रही, क्या उसने खाना खा लिया?
वह तो बहुत पहले खा चुकी है स्वामी, इस वक्त तो वह सो भी गई है। उसके सिर में आज दर्द था, आज मैंने उसे खिला पिलाकर सुला दिया है। ओह, वैद्यराज को बुला लिया होता, कहाँ है वह? आपको मुझ पर भरोसा नहीं है क्या? सौतेली माँ हूँ इसलिए आप ऐसा कह रहे हैं। मैं जितना भी उसे प्यार करूं, पर आपको तो। राजा ने रानी की बात बीच में ही काट दी। ऐसा नहीं कहते रानी, हमें तुम्हारा भरोसा ना होता तो हम तुमसे शादी ही क्यों करते? तुम तो जानती हो हम अपनी बेटी को अपनी जान से भी ज़्यादा चाहते हैं। आप ही उसे ज़्यादा चाहते हैं, हम तो जैसे उसके दुश्मन हैं। ठीक है, आपके मुंह में जो आए कहते रहिए, जाइए जाकर देख आइए पहले उसे, वह अपने कमरे में है। राजा खाना छोड़कर उठ खड़ा हुआ। नहीं नहीं, हमारा यह मकसद नहीं था प्रिय, गुस्सा थूक दो। हमें मालूम है कि हमसे ज़्यादा तुम उसका ख्याल रखती हो। पर आपने खाना क्यों छोड़ दिया? खाना तो खाइए, यह खीर मैंने अपने हाथों से आपके लिए बनाई है। बस प्रिय, और नहीं, मैं खा चुका हूँ। खीर वाकई स्वादिष्ट बनाई है तुमने। कहकर राजा हाथ धोने के लिए परिचारिका की ओर बढ़ गया। रात को रानी जब गहरी नींद में सो गई तो राजा चुपके से उठा। पता नहीं मेरी बेटी के सिर का दर्द अब कैसा है, चलकर देखना चाहिए। राजा अपनी बेटी माला के कमरे में पहुंचा तो उसने देखा माला रोते रोते अपनी माँ के चित्र के सामने सो गई है। ओह, लगता है मेरी बेटी रोते रोते सोई है, तो क्या मेरी रानी ने झूठ कहा था? राजा ने पास ही मेज पर रखा खाना देखा। इसने तो खाना भी नहीं खाया है। उफ, सौतेली माँ कभी सगी माँ की जगह नहीं ले सकती। राजा ने अपनी बेटी माला को जगाया तो माला अपने पिता से चिपट कर रो पड़ी। चुप हो जा बेटी, मेरी वजह से ही तुझे यह दुख सहना पड़ रहा है। मैंने तो सोचा था कि नई रानी तुझे सगी माँ का प्यार देगी। मैं अपनी माँ के पास जाऊंगी पिताजी। नहीं बेटी नहीं, ऐसा नहीं कहते। मुझे माँ की बहुत याद आ रही है पिताजी, मेरी माँ मुझे छोड़कर कहाँ चली गई है? अब वो कभी वापस नहीं आएगी बेटी, वह भगवान के पास चली गई है। अपनी बेटी माला को समझा बुझाकर वह खाना खिलाकर राजा ने उसे सुला दिया। रात काफी बीत गई है, अब मुझे भी चलकर सोना चाहिए। फिर बेटी को उसके कमरे में सोता छोड़कर राजा अपने कक्ष में आया तो उसने रानी को गुस्से में भरी बैठे देखा। राजा उसे जागते देखकर सकपका गया। लड़ाए लाड अपनी बेटी के, देखना तुम्हारा यह लाड प्यार उसे बिगाड़ कर रख देगा। तब तुम भी मुझे ही दोष दोगे कि मैंने लड़की की देखभाल नहीं की, सौतेली हूं ना। यह बात नहीं है प्रिय, दरअसल वह भूखी सो गई थी। चुप रहिए, आपको कुछ पता नहीं है, वह सारे दिन गली मोहल्ले के आवारा बच्चों की तरह बाग बगीचे में घूमती रहती है। राजघराने के बच्चों की तरह उसके एक लक्षण नहीं है।
तुम ठीक कहती हो रानी, मैं कल ही उसे समझा दूंगा। चलो अब सो जाओ। मैंने जरा सा डांट क्या दिया कि गुस्से में खाना भी नहीं खाया, ना खाए मेरी बला से। सुबह होते ही राजा भूल गया कि उसे माला को समझाना भी था। वह राजकार्य में व्यस्त हो गया। इसका कसूर क्या है? महाराज, यह चोरी के जुर्म में पकड़ा गया है। इसने रोटियां चुराई थी। महाराज, मैंने कोई चोरी नहीं की। मेरे बच्चे कई दिन से भूखे थे। मैं उनके लिए दुकान में रोटी लेने घुसा था कि कहकर बूढ़े ने सारी बात सच सच बता दी। सुनकर, इतनी रात में तुम दुकान में रोटी लेने घुसे थे और वह भी ताला तोड़कर, यह चोरी नहीं तो क्या है? महाराज, रहम कीजिए, मेरे बच्चे कई दिन से भूखे थे, मैं उन्हें। राजा ने बात काटी। इसका मतलब यह तो नहीं कि तुम चोरी करने लगो। महामंत्री, इसे कारागार में डाल दो और इसके बच्चों को रोटी पहुंचा दो, वे भूखे नहीं रहने चाहिए। जो आज्ञा महाराज। इसी तरह दिन व्यतीत होने लगे, लेकिन माला ने बाग बगीचों में जाना नहीं छोड़ा। माला, वो ऊपर वाली डाली पर पका आम है, उसे तोड़ो। अरे ठहर, ज़्यादा ऊपर जाऊंगी तो हाथ पैर तुड़ा बैठूंगी। और सौतेली रानी ने भी माला को पीटना नहीं छोड़ा। तू अपनी हरकतों से बाज नहीं आई, मैं तेरी खाल उधेड़ दूंगी। बोल, क्यों गई थी बाग में? छोड़ो मुझे, छोड़ दो मुझे। इसी तरह पिटते पिटते राजा की बेटी माला एक दिन जवान हो गई तो राजा ने उसे समझाया, देखो बेटी, तुम्हारी माँ ठीक कहती है, अब तुम बड़ी हो गई हो, तुम राजकुमारी हो, तुम्हारा इस तरह से छोटे लोगों के साथ खेलना उचित नहीं है। लेकिन पिताजी, वे छोटे लोग भी तो इंसान हैं और फिर वे तो मेरी सहेलियां हैं, बचपन से हम साथ। राजा को गुस्सा आ गया। खामोश रहो, मैंने तुमसे कह दिया है कि अब तुम महल से बाहर कहीं नहीं जाओगी। क्या तुम्हें राजघराने की इज्जत का कोई ख्याल नहीं है? ठीक है, मैं आज के बाद कभी महल से बाहर नहीं जाऊंगी, खाना पीना सब छोड़ दूंगी मैं। राजा के माथे पर बल पड़ गए। बस बस, मुझे ज़्यादा धौंस मत दो, खाना नहीं खाना है तो मत खाना, भूख तुझे सताएगी या मुझे? आज मेरी माँ जीवित होती तो क्या मुझे भूखा रहने देती? बस आज की ही तो बात है। राजा चौंका, आज की ही क्या बात है? आज मैंने अपनी सहेलियों के साथ नदी पर स्नान करने जाना है, मैं उन सभी को बुला चुकी हूँ, वे मेरी प्रतीक्षा कर रही होंगी। राजा ने कुछ सोचा और बोला, ठीक है, आज तो तुम चली जाओ, लेकिन फिर कभी जिद की तो मैं तेरी शादी करके हमेशा के लिए तुझे महल से निकाल दूंगा। ए, माला नदी पर स्नान करने के लिए चली गई तो नई रानी ने राजा को आड़े हाथों लिया। आप यहाँ के राजा हैं, पर आपको अक्ल जरा नहीं है। आप अपनी बेटी को जरूर बिगाड़ कर रख देंगे। आपको राजघराने की इज्जत का जरा भी ख्याल नहीं है। क्यों उसे भेज दिया नदी पर नहाने को?
नदी पर कोई उसे खा नहीं जाएगा रानी, वह हमारी बेटी है। उसकी ओर आंख उठाने वाले की हम आंखें निकलवा लेंगे। उधर नदी पर माला अपनी सहेलियों के साथ नहाती हुई अटखेलियां कर रही थी। तभी नदी के पानी में एक मगरमच्छ ने माला का पैर पकड़कर खींचा। एकाएक माला की चीख निकल गई। सहेलियां हड़बड़ा गई। हाय राम, बचाओ बचाओ, हाय मेरा पैर, भागो, मगरमच्छ है। मगरमच्छ माला को पानी में खींचने लगा तो माला छटपटाने लगी और उसकी सहेलियां शोर मचाने लगी, बचाओ, अरे कोई राजकुमारी को बचाओ। वहीं पास में एक युवक लकड़हारा जंगल में लकड़ी काट रहा था। उसके कानों में माला की सहेलियों की चीख पड़ी तो वह पेड़ से कूद पड़ा। नदी पर जरूर कोई मुसीबत में है। नदी पर राजकुमारी माला को मगरमच्छ के जबड़े में फंसी देखकर युवक ने एक पल का भी विलंब नहीं किया और कुल्हाड़ी सहित पानी में कूद गया। छपाक, बचाओ! मगरमच्छ के पास पहुंचकर युवक ने उस पर कुल्हाड़ी से वार किया। राजकुमारी माला का पैर छोड़कर मगरमच्छ खुले जबड़े से युवक पर झपटा। तभी युवक ने कुल्हाड़ी फेंकी। कुल्हाड़ी मगरमच्छ के खुले मुंह में फंस गई। वह तड़प उठा। युवक ने तुरंत पलटकर राजकुमारी माला की ओर देखा। वह तेजी से बहाव की ओर बहती जा रही थी। इसे यहीं छोड़ पहले मुझे उस युवती को बचाना चाहिए। युवक मगरमच्छ को वहीं छोड़ तेजी से राजकुमारी माला की ओर लपका। कुछ ही देर बाद सहेलियों ने देखा कि पानी में दूर दूर तक न तो राजकुमारी माला दिखाई दे रही थी और न वह युवक। हे भगवान, वे दोनों कहीं दिखाई नहीं दे रहे, कहीं डूब न गए हों। हमें तुरंत महाराज को खबर देनी चाहिए। सहेलियों ने राजमहल जाकर राजकुमारी को मगरमच्छ द्वारा खींच ले जाने की झूठी बात बता दी। जाने किस डर से उन्होंने उस युवक के बारे में कुछ न बताया। सहेलियों के मुख से सारा किस्सा सुनकर राजा अत्यधिक दुखी हो उठा। हाय मेरी बेटी! महामंत्री, नदी में फौरन जाल डलवाइए, कम से कम उसकी लाश ही मिल जाए। मुझे क्या मालूम था कि मेरी बेटी आज आखिरी बार मुझसे विदाई ले रही है। जल्दी करो महामंत्री, ढूंढो उसे। जो आज्ञा महाराज। उधर बहाव में काफी आगे जाकर युवक ने बेहोश माला को पानी में से निकाल लिया। कुछ देर उपचार करने के बाद माला को होश आ गया तो वह भयभीत होकर युवक की ओर देखने लगी। तुम कौन हो? मुझे मगर से किसने बचाया? परमात्मा ने ही आपकी रक्षा की है। मैं जीवन हूँ और किसान का बेटा हूँ, पर अब लकड़ियाँ काट कर गुजर करता हूँ। आपकी पुकार सुनकर ही ईश्वर ने मुझे आपकी रक्षा के लिए भेज दिया था। जीवन की नम्रता से भरे हुए व्यवहार से माला बेहद प्रभावित हुई। तभी उसे अपने पैर के जख्म का ख्याल आया। हाय मेरा पैर, मगर ने अपने पैने जबड़े से इसे जख्मी कर दिया है।
गनीमत समझिए कि पैर ही जख्मी किया है, कहीं मुझे देर हो जाती तो वह आपको समूचा ही निगल जाता। ओह नहीं, आप इतनी बड़ी होकर उस जरा से मगरमच्छ से डर गई। आप रहती कहाँ हैं? माला ने आश्चर्य से जीवन की ओर देखा। अरे तुम मुझे नहीं पहचानते? मैं यहाँ के राजा की पुत्री हूँ, माला, महल में रहती हूँ। ओह, तो आप राजकुमारी हैं, उस राजा की बेटी जिसने केवल दो रोटी चुराने के अपराध में मेरे पिता को कारागार में डाल दिया था। क्या क्या कह रहे हो तुम? मैं जो कह रहा हूँ ठीक कह रहा हूँ। दस बरस पहले मैं और मेरे दो छोटे भाई बहन भूख से तड़प रहे थे। हमारी सारी की सारी फसल राजा के बदमाश कोतवाल दुर्जन ने हड़प ली थी। घर में एक दाना तक उसने नहीं छोड़ा था। हमारी भूख जब पिताजी से देखी नहीं गई तो वे रोटी का इंतजाम करने नगर में चले गए और वहां पकड़े गए। राजा ने उन्हें कारागार में डाल दिया और हमारे लिए रोटी भेज दी, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मेरे दोनों भाई बहन भूख से तड़प तड़प कर मर गए थे। पता नहीं मैं पापी कैसे बच गया। ओह, क्या तुम्हारे पिता अभी भी कैद में हैं? क्या नाम है उनका? गरीबों का कोई नाम नहीं होता राजकुमारी जी। चलिए आपको आपके घर तक छोड़ आऊं। जीवन राजकुमारी को सहारा देकर महल तक ले आया। राजा के सैनिक राजकुमारी को जीवित देखकर बहुत प्रसन्न हुए। राजकुमारी जी, आपको ढूंढने के लिए हमने सारी नदी का पानी छान डाला, पर आपका कहीं पता नहीं चला। मैं पानी में बह गई थी, इस युवक ने मुझे बचाया। सैनिक अधिकारी जीवन को वहीं छोड़ राजकुमारी को लेकर महल में चला गया। आपने उस युवक को बाहर क्यों छोड़ दिया? जाकर उसे आदर के साथ अतिथि कक्ष में बिठाओ। आप उसकी चिंता न करें राजकुमारी जी, हम राजा से कहकर उसे इनाम दिलवाएंगे। इनाम के लालच में उसने मेरी जान नहीं बचाई है। अब तुम जाओ और उसे देखो, मैं भीतर स्वयं चली जाऊंगी। सैनिक अधिकारी वापस लौटकर द्वार पर आया तो जीवन वहां नहीं था। अरे, वह युवक कहाँ चला गया? नायक जी, वह तो तभी चला गया था, उसने अपना नाम तक नहीं बताया। माला को जीवित वापस आया देखकर राजा बहुत प्रसन्न हुआ। आहा, मेरी बेटी, मैंने तो समझा था कि। पिताजी, वह बहादुर युवक यदि मुझे न बचाता तो मैं सचमुच ही मगरमच्छ का कलेवा बन गई थी। राजा ने उत्साहित होकर अपनी बेटी से पूछा, कहाँ है वह युवक? हमारी बेटी की जान बचाने के बदले में हम उसे माला माल कर देंगे। महाराज की जय हो। महाराज, वह युवक तो बिना कुछ बताए ही चला गया। माला विचलित हो उठी। पिताजी, गलती मेरी है, उसे मुझे अपने साथ यहाँ तक लाना चाहिए था, लेकिन अभी भी उसका पता लग सकता है।
कैसे? क्या तुम्हें उसका पता मालूम है? नहीं, मुझे उसका पता तो मालूम नहीं है, लेकिन मैं उसका नाम जानती हूँ। उसका नाम जीवन है और वह उसी किसान का बेटा है पिताजी, जिसे दस बरस पहले आपने दो रोटी चुराने पर कारागार में डाल दिया था। हमने हमने उसके पिता को कारागार में डाला था। क्या कह रही हो तुम? मैं सच कह रही हूँ पिताजी। तब राजा ने फौरन अपने महामंत्री को बुलाया। महामंत्री, माला का कहना है दस बरस पहले हमने किसी को रोटी चुराने पर कारागार की सजा दी थी। महाराज, बात काफी पुरानी हो चुकी है। इसका लेखा जोखा नगर कोतवाल दुर्जन दत्त के पास होगा, वही बता सकता है। दुर्जन दत्त को हमारे सामने पेश करो। महाराज, दुर्जन दत्त जी तो इस वक्त महल में अपनी बहन महारानी जी के पास आए हुए हैं। अच्छी बात है, तुम जाओ, हम उससे वहीं मिल लेंगे। आओ बेटी। जी। राजा माला के साथ जिस समय अपने अंतपुर में पहुंचा, उस वक्त नगर कोतवाल दुर्जन दत्त अपनी बहन के पास कलेवा कर रहा था। राजा को देख वह चौंक कर उठा। महाराज, अरे कलेवा क्यों छोड़ दिया? खाओ, जी भरकर खाओ, बैठो। तभी रानी की नजर माला पर पड़ी तो वह उसकी ओर लपकी। आहा, मेरी बेटी तो जीवित है। हाँ माँ। क्यों दुर्जन, माला को जीवित देखकर तुम्हें शायद खुशी नहीं हुई?
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
धन्यवाद।